नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस बेहद विशेष कार्यक्रम वैदिक गुरु में। मैं हूं आपके साथ नम्रता। दर्शकों, इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारा हमेशा यही प्रयास रहता है कि कैसे आपके जीवन में आ रही तमाम समस्याओं, तमाम परेशानियों का समाधान हो सके। इसी कड़ी में आज इस कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं अंक ज्योतिष की। क्या है अंक ज्योतिष, अंक ज्योतिष कैसे कार्य करता है, कैसे अंक ज्योतिष के माध्यम से हमारे जीवन में आने वाली परेशानियों का समाधान हो सकता है, आज इस विषय पर चर्चा करेंगे। और इन तमाम जानकारियों को देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं All India Institute of Occult Science Delhi की छात्रा Aishwarya Lakshmi जी। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और मिलकर स्वागत करते हैं ऐश्वर्या जी का। ऐश्वर्या जी, आपका स्टूडियो में बहुत-बहुत स्वागत है। ऐश्वर्या जी, जैसा कि हम अंक ज्योतिष के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं, तो मैं चाहूंगी कि आप सबसे पहले हमारे दर्शकों को बताएं कि अंक ज्योतिष है क्या और हमारे जीवन पर कैसे प्रभाव डालता है।
अंक ज्योतिष, Numerology, आ, ऐसे तो Numerology अकल साइंस का एक पार्ट है, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगी कि ये एक हेल्पिंग साइंस है और एक गाइडिंग साइंस है जो हमारे life path को एक सही गाइडेंस देता है। और सही पाथ को अगर हम सेलेक्ट करते हैं Numerology के हिसाब से, जो हमारा डेस्टिनी नंबर रहता है, तो हम एक नेम, फेम एंड सक्सेस प्राप्त कर सकते हैं। अगर एग्जाम्पल से मैं बताना चाहूँ कि जैसे कि आप देखो, कोई भी बच्चा जब बॉर्न होता है तो किसी डेट को लेकर के आ, आता है इस दुनिया में, और जो जिस घर में वो रहता है, पलता है, बढ़ता है, उसका भी एक हाउस नंबर होता है। जब वो स्कूल जाता है तो उसे एक रोल नंबर मिलता है, अगर वो पेपर लिखता है तो मार्क्स उसे एक नंबर्स में मिलते हैं। तो इस तरह से नंबर जो है वो हमारे चारों तरफ है। जब वो जॉब करता है तो सैलरी जो हमारी आती है वो भी एक नंबर्स में आती है, जिस अकाउंट नंबर पे आता है वो भी एक नंबर होता है। तो इस तरह से आप समझो कि हमारा Numerology जो है वो हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। अगर हम ये जान लें कि कौन सा नंबर हमें सपोर्ट कर रहा है या अच्छा पॉजिटिव इम्पैक्ट दे रहा है और कौन सा नेगेटिव, तो डेफिनेटली हम अपने लाइफ में सक्सेस ज़्यादा करेंगे।
जी, तो ऐश्वर्या जी, अगर बात करें आपकी, तो आपका Numerology की तरफ रुझान कैसे आया और आप All India Institute of Occult Science से कैसे जुड़ी?
मैं आ, बचपन से ही मैं ये जानना चाहती थी कि साइंस तो हम सब जानते हैं, लेकिन अकल्ट साइंस क्या है, ये कैसे जीवन के छुपे हुए रहस्यों को बताता है। तो इस तरह के बहुत सारे सवाल जवाब आ, मेरे अंदर हमेशा आते रहते थे, लेकिन ऐसा कोई मौका नहीं मिला। बट एक दिन मैंने ना All India Institute के डेमो क्लासेस ज्वाइन किए और मुझे ऐसा लगा कि नहीं, यहाँ पे मेरे सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे।
तो वहाँ से मैंने अकल्ट की तरफ अपना पहला कदम बढ़ाया। तो वहाँ से मैंने पहले एस्ट्रोलॉजी शुरू की, लेकिन ये Numerology की तरफ की एक नंबर जो है वो हमारे लाइफ में इतना पर, जिस तरह से मैंने अभी बताया कि Numerology कैसे हमारे ऊपर वर्क करता है, तो उस चीज़ को मैं जानने के लिए मैं Numerology से फिर जुड़ गई।
जी, तो ऐश्वर्या जी आगे बढ़ते हैं इस विषय में। मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि Numerology में personality नंबर और डेस्टिनी नंबर का क्या रोल होता है, ये क्या नंबर्स होते हैं?
personality जिसको कि मूलांक भी कहा जाता है और डेस्टिनी नंबर जिसको कि भाग्यांक कहा जाता है। personality नंबर मूलांक वो होता है कि आप किसी भी मंथ को जिस डेट को आप पैदा होते हैं वो आपका personality नंबर होता है। अब वन से लेके नाइन तक जो है वो हर एक नंबर एक प्लैनेट से रिलेटेड रहता है और टेन टू थर्टी वन हम टू डिजिट को भी ऐड करके वन डिजिट में लेके जाते हैं और उसको प्लैनेट से कनेक्ट करते हैं। डेस्टिनी नंबर होता है जब हम month plus date plus month और प्लस ईयर जब टोटल करते हैं और उसको वन डिजिट में लेके जाते हैं तो वो डेस्टिनी नंबर होता है। डेस्टिनी जैसे कि आपको वर्ड से ही पता चलता है कि life path नंबर, कि हमारी लाइफ की डेस्टिनी क्या है और उसके लिए हमें कौन सा पाथ सेलेक्ट करना चाहिए। तो इस तरह से personality और डेस्टिनी नंबर जो है वो हमारे personality और डेस्टिनेशन को डिफाइन करता है। फॉर एग्जांपल फाइव टेन 2012 अगर किसी का डेट ऑफ बर्थ है तो फाइव जो है वो हमारी personality नंबर हो जाती है एंड टू जो है वो हमारी डेस्टिनी नंबर हो जाती है।
जी, तो ऐश्वर्या जी, जैसा कि आपने कहा कि ये जो नंबर्स होते हैं ये ग्रहों से बिलोंग करते हैं, तो मैं चाहूँगी कि personality जो नंबर आपने बताए एक से नौ तक जो नंबर्स होते हैं वो किस किस प्लैनेट से बिलोंग करते हैं, इनके ट्रेट्स क्या हैं और हम क्या रेमेडीज़ कर सकते हैं कि ये नंबर्स जो है हमारे लिए पॉजिटिव रिजल्ट लेकर आए।
डेफिनेटली ये एक बहुत अच्छा सवाल है और ये जनरलाइज है कि कोई भी व्यक्ति अगर इस ट्रेड को यूज़ करता है तो डेफिनेटली वो एक अच्छा पॉजिटिव life path को सेलेक्ट करेगा। अब जैसे कि हम शुरुआत करते हैं नंबर वन, personality नंबर वन है, तो जो भी व्यक्ति अगर मंथ के किसी भी वन, टेन, नाइनटीन एंड ट्वेंटी एट को आ, पैदा होते हैं तो उनकी personality नंबर वन होती है। अब उनके ये पॉजिटिव ट्रेड्स में आते हैं कि उनके अंदर डेफिनेटली एक लीडरशिप क्वालिटी होती है और उनको एक हमेशा यूनिक पहचान, जिसको यूनिक आइडेंटिटी बोल सकते हैं, उसके लिए उनको हमेशा इच्छा रहती है और उनको लग्जरी लाइफ भी मिलती है। लेकिन उनको प्रिकॉशन क्या करना है कि वो डेफिनेटली उनको ईगो पे और अपने एंगर पे कंट्रोल करके रखे तो वो बहुत अच्छा होता है।
फॉर एग्जाम्पल अगर हम आपको बताना चाहें, जैसे धीरू भाई अंबानी, उनका डेट ऑफ बर्थ होता है 28 दिसंबर, तो आप इस डेट ऑफ बर्थ से आप उनकी क्वालिटी को आप आ, समझ सकते हैं कि उनके अंदर ये लीडरशिप क्वालिटी किस तरह से आई। अगर हम बात करें टिम कुक की, जो एप्पल के सीईओ हैं, तो उनका डेट ऑफ बर्थ जो है वो भी फर्स्ट नवंबर है। तो इस तरह से इनके अंदर जो लीडरशिप क्वालिटी है वो डेफिनेटली उनके personality नंबर की वजह से है। अगर किसी भी व्यक्ति का personality नंबर वन है तो वो रेड कलर और ऑरेंज कलर यूज़ करता है तो उसके लिए डेफिनेटली लकी होता है। डेज उसके लिए लकी संडे होता है। और अगर रेमेडीज़ में मैं सिंपल रेमेडीज़ बताऊं तो फादर की ब्लेसिंग जो है वो डेफिनेटली उसके लिए बहुत ज़्यादा वर्क करता है। और अर्ली मॉर्निंग के जो आ, सन की रेज होती है, धूप होती है, अगर वो टू थ्री मिनट्स उस धूप में खड़ा होके अपनी डिज़ायर को मैनिफेस्ट करे तो डेफिनेटली वो एक पॉजिटिव रिजल्ट देता है। इसके बाद हम आ, आगे बढ़ते हैं personality नंबर टू। अगर टू, इलेवन, ट्वेंटी एंड twenty nine को आप अगर बॉर्न होते हैं किसी भी मंथ को, तो आपकी personality नंबर जो है वो टू होती है और इस personality नंबर को रूल करता है मून। अब मून की कैरेक्टरिस्टिक, जैसे कि मून को हम देखते हैं तो उस तरह से इनके अंदर इंट्यूशन पावर बहुत ज़्यादा होती है, क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा होती है एंड ये एक इमोशनल personality भी होते हैं। इनके लिए प्रिकॉशन क्या है कि इनका मून मून से रिलेटेड है तो इसलिए इनका मन बहुत जल्दी बदलता है, तो कोई भी काम को कंप्लीट करने में इनको आ, उतना टाइम नहीं दे पाते हैं, तो डेफिनेटली थोड़ा सा काम करने के बाद इनको लगता है कि नहीं यार दूसरा काम स्टार्ट करना चाहिए। तो इनके लिए है कि जो भी काम ये स्टार्ट करे तो डेफिनेटली उसको कंप्लीट करे और किसी से ज़्यादा उम्मीद नहीं रखे, बिकॉज कि ये इमोशनल होते हैं तो इनको हर्ट होने के चांसेस होते हैं। इनके लकी कलर है वाइट, डेज मंडे है और इनके लिए रेमेडीज़ में बोलूँगी कि अगर ये मदर की ब्लेसिंग लेते हैं तो डेफिनेटली इनके बहुत अच्छा वर्क करता है और ये मेडिटेशन करें मन को कंट्रोल में करने के लिए। अब हम आगे बढ़ते हैं personality नंबर थ्री। थ्री जैसे कि आप आ, पता है कि किसी भी मंथ को आप थ्री, ट्वेल्व, ट्वेंटी वन और थर्टी को बॉर्न होते हैं तो वो आपका personality नंबर थ्री होता है और ये इसको जुपिटर, प्लैनेट जुपिटर जो है वो आपको रूल करता है। तो इसमें इस personality की क्या खूबी है कि ये एक नॉलेजेबल personality होते हैं, डिसिप्लिन में रहते हैं और अकल साइंस में भी डेफिनेटली इनका रुचि होता है। इनको जो प्रिकॉशन लेना है, ये कॉन्फिडेंस जो है, ओवर कॉन्फिडेंस इनके अंदर बहुत ज़्यादा आ जाती है, तो डेफिनेटली उनको आप आ, कंट्रोल करें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। और आ, आप शेयर मार्केट या लॉटरी इस तरह की चीज़ों में आप पैसे ना लगाएं तो आ, क्योंकि वहाँ से आपको अच्छा गेन नहीं मिलके हो सकता है कि लॉसेज हो जाए। आप अगर कलर की बात करें तो कलर जो है वो येलो कलर इनके लिए अच्छा लकी कलर होता है। डेज थर्सडे होता है। एंड गुरु गुरु जो किसी भी रूप में गुरु हो सकता है आपका, आपका टीचर हो सकते हैं, आप अपने फादर मदर को अपने गुरु मान सकते हैं, किसी भगवान को या जिस भी धर्म से आप बिलोंग्स करते हैं, तो गुरु की ब्लेसिंग आपके लिए डेफिनेटली एक बहुत अच्छा वर्क करता है। अब हम आगे बढ़ते हैं personality नंबर फोर की तरफ। तो आप four, thirteen, twenty two and thirty first जो है वो बिलोंग्स करता है आपके personality नंबर फोर को। और इसके लिए प्लैनेट जो रूल करता है वो होता है राहु। अब राहु जो है वो माइंड से बहुत ही तेज होता है। ये personality डेफिनेटली माइंड का यूज़ बहुत ज़्यादा करता है। इसके अंदर जो कैपेबिलिटी होती है प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजेशन की, ये बहुत अच्छी होती है। तो इसको यूज़ करके डेफिनेटली वो अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा सक्सेस पा सकते हैं। और इनकी जो मेंटल स्टेज होती है वो कंफ्यूजन में भी बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर आप कंफ्यूजन में ना रहे तो डेफिनेटली आपके लिए बहुत अच्छा होगा। इनके लिए कलर जो अगर मैं सजेस्ट करूँगी, लाइट ब्लू जो है इनका लकी कलर होता है, डेज सैटरडे। और इनके लिए रेमेडीज़ है कि फोर्थ ग्रेड के जो वर्कर होते हैं, जो लोअर क्लास के वर्कर होते हैं, उनको अगर ये फूड डोनेट करते हैं, वैसे तो किसी भी दिन डोनेट कर सकते हैं, बट अगर सैटरडे को ये डोनेट करते हैं तो डेफिनेटली एक अच्छी ब्लेसिंग इनको आएगी। अब हम आगे बढ़ते हैं personality नंबर फाइव की तरफ। तो आप किसी भी मंथ के फाइव, फोर्टीन एंड ट्वेंटी थ्री को आप बॉर्न होते हैं तो आपको रूल करता है प्लैनेट मरकरी, जो कि बुद्धि का कारक है। तो ये जो personality होती है इनमें बैलेंसिंग कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, किसी भी चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से बैलेंस कर लेते हैं। और एक अच्छी जो बात होती है इनमें वो इंटरटेनर होते हैं, बहुत ज़्यादा इंटरटेन करते हैं लोगों को, और इनका गुड कम्युनिकेशन स्किल्स होता है। और डेफिनेटली अब हर चीज़ को बैलेंस कर सकते हैं तो इनके अंदर ऑलराउंडर होने की कैपेबिलिटी बहुत अच्छी है। तो इन पॉजिटिव ट्रेट्स को अगर आप यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली लाइफ में बहुत अच्छे पोजीशन हासिल कर लेंगे या रिलेशनशिप आप बहुत अच्छे बैलेंस करके रखेंगे। इनको जो आ, करना है कि ये हार्डवर्क से बहुत घबराते हैं, तो आप हार्डवर्क से नहीं घबराएं, डेफिनेटली जो भी काम आप करते हैं उसको कंटिन्यू रखें, काम आगे बढ़ते जाए और अपना गोल जो है वो हमेशा फिक्स करके रखें। आपके लिए कलर जो होता है वो ग्रीन कलर आपका लकी कलर है। वेडनेसडे आपके लिए बहुत अच्छा दिन होगा। और प्लैनेट जो है प्लांट लगाना, जो मरकरी प्लैनेट के लिए प्लांट लगाना जो है वो बहुत अच्छा लक इन्हांसमेंट करता है, तो आप प्लांट लगाए तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं personality नंबर सिक्स।
आप सिक्स, फिफ्टीन और ट्वेंटी फोर के किसी भी मंथ को बॉर्न हुए हैं तो डेफिनेटली आपकी personality नंबर जो है वो है सिक्स और इसको बिलोंग्स करता है वीनस प्लैनेट जो है। और वीनस जो होता है वो हमें हमें लाइफ में लग्जरी भी देता है, चमक जो है चमक धमक में भी रखता है। तो डेफिनेटली आपकी personality जो है वो इस तरह की होगी। आप फैमिली से बहुत ज़्यादा जुड़े रहेंगे, किसी भी चीज़ को करने के लिए कोई ना कोई डेफिनेटली आप जुगाड़ निकाल लेंगे और घूमना फिरना आपको बहुत ज़्यादा पसंद होगा। आपको क्या ध्यान में रखना है कि आपको कमेंटिंग, आप में एक कमेंटिंग की कैपेबिलिटी भी होती है कि किसी भी लोग को छोटे मोटे चीज़ों पे भी आप कमेंट करते रहते हो, तो डेफिनेटली ये आपके personality को लो करता है। तो आप वो आ, उस पर ध्यान रखें और हर समय दिखावे के लिए आपको लग्जरी लाइफ की आ, अच्छा लगता है तो उसके लिए ज़्यादा लोन नहीं ले, क्योंकि दिखावे के लिए लोन लेना कभी-कभी आपको भारी पड़ सकता है। आपके लिए जो कलर है वो है फेवरेट कलर और या लकी कलर जो है वो ऑफ वाइट है एंड डे फ्राइडे है। और आपको अगर मैं यू बताऊं कि क्या करना चाहिए जो आपके लिए सबसे ज़्यादा इजी होगा, तो सबसे इजी टिप्स है कि आप परफ्यूम का यूज़ करें और अपने personality का इन्हांसमेंट करें। इसके बाद हम जाते हैं personality नंबर सेवन की तरफ। आ, आप किसी भी मंथ को सेवन, सिक्सटीन एंड ट्वेंटी फाइव को अगर बॉर्न होते हैं तो आपका डेफिनेटली personality नंबर सेवन है। तो इस इस personality की क्या खास बात है कि ये जो है इमोशनल होते हैं और इनको धोखा मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और ये बहुत ज़्यादा रिसर्चर होते हैं। मतलब किसी भी चीज़ को अगर इन्होंने आ, सोच लिया तो डेफिनेटली उसके अंदर तक, जो बोलते हैं कि छुपे हुए रहस्यों को जानने के लिए ये अंदर तक जाते हैं। तो इनके लिए प्रिकॉशन क्या है कि डेफिनेटली इनको धोखा मिलने के चांसेस होते हैं, तो हर किसी पे बहुत जल्दी आप विश्वास नहीं करें और फैमिली लाइफ को भी इम्पोर्टेंस दें। आपके लिए लकी कलर जो है lucky colour grey and black है। लकी डे जो है वो ट्यूसडे है। और आपके लिए प्रिकॉशन है कि आप जिस भी धर्म से बिलोंग्स करते हैं अपने धार्मिक स्थान पे रेगुलरली जाया करें, तो आपके लक में इन्हांसमेंट होगा और आपकी जो ऑब्स्टिकल्स जो लाइफ में है उससे डेफिनेटली आपको एक रिलैक्सेशन मिलेगा और आप अच्छा सक्सेस पा सकते हैं। इसके बाद हम आते हैं नंबर एट। एट, आप एट, सेवनटीन एंड ट्वेंटी सिक्स किसी भी मंथ के आप इस डेट को अगर बॉर्न होते हैं तो आपका personality नंबर एट है। एट जो है उसको बिलोंग्स करता है प्लैनेट सैटर्न। तो सैटर्न सैटर्न की एक कैपेबिलिटी है कि ये हार्ड वर्कर होते हैं, बहुत ज़्यादा डेडिकेशन होता है इनको किसी भी काम को करने के लिए और ये टाइम टेबल को भी बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं और ये जो भी काम ये खुद से करते हैं उससे बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड होते हैं। और एक जो इनके आ, बहुत अच्छी खास बात है कि इनको रीड करना बहुत मुश्किल होता है। मतलब दूसरे के लिए प्रॉब्लम है डेफिनेटली, बट उनकी personality को कि वो अपने अंदर अच्छे बुरे हर चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से बैलेंस करते हैं।
तो उनके फेस से आप रीड नहीं कर सकते हो कि वो करना क्या चाह रहे हैं। तो इनके लिए प्रिकॉशन क्या है कि ये बहुत ज़्यादा डेडिकेशन देते हैं अपने काम को या हार्ड वर्कर होते हैं तो डेफिनेटली अपने हेल्थ पे ध्यान नहीं देते हैं, तो इनको अपने हेल्थ पे ध्यान देना चाहिए। अब अगर इस नंबर एट की आ, मैं बात करूँ, इसके लिए एग्जाम्पल्स में मैं नरेंद्र मोदी जी का डेट ऑफ बर्थ बताना चाहूँगी कि उनका डेट ऑफ बर्थ है सेवनटीन सितंबर। तो आप उनको देखते होंगे कि किस तरह से वो बहुत ज़्यादा टाइम टेबल को फॉलो करते हैं एंड उनका हार्डवर्क डेडिकेशन होता है। इनके लिए कलर है black and dark blue colour. इनके लिए डे है सैटरडे और इनके लिए प्रिकॉशन है कि छोटे वर्कर को डेफिनेटली वो एक फूड डोनेट करे जो फोर्थ ग्रेड के वर्कर होते हैं या कोई भी छोटे ग्रेड के वर्कर है। और टाइम टेबल का डेफिनेटली अगर आप ध्यान करते हो और उसको फॉलो करते हो तो आप अपने लाइफ में डेफिनेटली एक अच्छा सक्सेसफुल पोजीशन पालोगे। नंबर नाइन, आप नाइन, एटीन एंड ट्वेंटी सेवन के आ, किसी भी मंथ के डेट को आप पैदा होते तो डेफिनेटली आपकी जो personality नंबर है वो नाइन होती है। इसको रूल करता है प्लैनेट मार्स। तो यहाँ इनकी पॉजिटिव ट्रेड्स ये है कि ये ऑलराउंडर होते हैं, सोशल वर्कर होते हैं एंड काम करने में थकते नहीं हैं, डेफिनेटली कंटिन्यूएशन में ये काम करते रहते हैं। इनके लिए प्रिकॉशन है कि बिना सोचे समझे कोई फैसला ना ले और अपने गुस्से को कंट्रोल करें। इनके लिए लकी कलर है रेड, डेज है ट्यूसडे एंड uh, इनके लिए प्रिकॉशन मैं बोलूँगी कि अगर हनुमान चालीसा सुन सकते हैं तो डेफिनेटली uh, हर दिन हनुमान चालीसा सुने, अगर हर दिन नहीं सुन सकते तो ट्यूसडे को डेफिनेटली सुने या पढ़े, तो इनके लिए बहुत अच्छा होगा।
जी, तो ऐश्वर्या जी कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले हमारे पास बहुत सारे मेल्स आते हैं, तो एक मेल हमारे पास आया है करण जी का। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 14 फरवरी 2001। ये अपने करियर के बारे में, अपने जीवन के बारे में जानना चाहते हैं।
ठीक है, मैं एक मिनट में डेट ऑफ बर्थ का निकालती हूँ। हाँ, तो जो डेट ऑफ बर्थ आपने बताया वो फोर्टीन टू टू थाउजेंड वन है।
जी।
तो आ, इनका आप देखोगे personality नंबर जो है वो फाइव आ रहा है एंड डेस्टिनी नंबर वन आ रहा है। तो आ, इनके लिए अगर मैं एक बात बोलूँ तो ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है personality और डेस्टिनी नंबर का फाइव एंड वन। इनमें ये कैपेबिलिटी है कि ये जीरो से हीरो बन सकते हैं और सफलता डेफिनेटली इनको मिलता है। इनके लिए रेमेडीज़ है कि ये सूर्य एंड शुक्र का उपाय करें। अगर मैं ओवरऑल डिस्क्रिप्शन इनके ग्रिड का बताऊं तो इनको जो ध्यान रखना है वो है कि कोई भी काम जो है ये सोच समझ के नहीं करते हैं। तो इनको कोई भी प्लानिंग करे या जो भी आगे करियर में करना चाहते हैं तो डेफिनेटली उसको सोच सम, सोच समझ के एक्शन लेने में भी ये देर कर देते हैं। अगर ये प्लानिंग कर भी लेते तो डेफिनेटली वो एक्शन नहीं ले पाते हैं। तो उनके लिए एक्शन लेना बहुत ज़रूरी है और उनकी जो कैपेबिलिटी है, इनकी डेस्टिनी नंबर वन है तो डेफिनेटली ये जो करियर में अगर ये जाना चाहते हैं तो गवर्नमेंट जॉब में जा सकते हैं, एक किसी भी मल्टीनेशनल कंपनी के हायर पोस्ट पे ये जा सकते हैं। तो वो डेडिकेशन इनको चाहिए, कैपेबिलिटी है बट आ, उस उस पोजीशन या उस पाथ को ये सेलेक्ट करते हैं तो डेफिनेटली काफ़ी आगे जाएंगे। थोड़ा जो है ये मेंटली परेशान रहते हैं, मतलब माइंड में बहुत कुछ इनका चलता रहता है, तो उसके लिए ये मेडिटेशन कर सकते हैं और डेफिनेटली एक अच्छा सक्सेसफुल लाइफ जो है और करियर इनको ज़रूर मिलेगा।
जी, तो ऐश्वर्या जी आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में। आ, आज के समय में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी मनचाही नौकरी पाने के बाद भी परेशान रहते हैं, या यूँ कह लो कि किसी ने अपना व्यापार, अपना बिजनेस स्टार्ट किया है तो उसमें उसे पॉजिटिव रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं, वो उसमें भी परेशान है। तो क्या इसके पीछे भी कहीं ना कहीं अंकों का प्रभाव पड़ता है? मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि हम नंबर के अनुसार कैसे अपना प्रोफेशन सेलेक्ट कर सकते हैं।
डेफिनेटली ये एक बहुत अच्छा सिलेक्शन है। आपने देखा होगा कि कई लोग जॉब तो करते हैं पर बहुत हार्ड वर्क के बाद भी उनको वो सक्सेस, वो अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती है। क्यों? क्योंकि वो जिस नंबर से डेस्टिनी उनको सक्सेस प्राप्त होता वो उनको नहीं पता होता है। डेफिनेटली वो किसी और जॉब में काम कर रहे होते हैं, तो प्लैनेट्स का इनको सपोर्ट नहीं मिलता है, तो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क और डेडिकेशन के बाद भी उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है। और कई लोग जिनको पता है कि हमारा डेस्टिनी नंबर क्या है, क्योंकि प्रोफेशन हमेशा डेस्टिनी नंबर से सेलेक्ट करते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम अपने प्रोफेशन को सेलेक्ट करते हैं तो हार्ड वर्क तो डेफिनेटली किसी भी प्रोफेशन में हार्ड वर्क डेडिकेशन तो ज़रूरत है, लेकिन वहाँ आपको प्लैनेट की जो पॉजिटिविटी है, जो उसका ब्लेसिंग है, वो भी मिलेगा, तो डेफिनेटली आप एक अच्छा सक्सेसफुल जो बोलते हैं अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा मिलेगी आपको, सक्सेस बहुत ज़्यादा मिलेगी। तो अगर मैं डिस्क्राइब करना चाहूँगी कि जैसे नंबर वन जो है डेस्टिनी नंबर, उनके लिए जो ऑप्शन अपॉर्चुनिटी है वो लीडर बन सकते हैं, इंडिपेंडेंट अपना कोई भी बिजनेस कर सकते हैं, आ, कोई भी काम चाहे बड़े लेवल का भी आप स्टार्ट कर सकते हो, डेफिनेटली गवर्नमेंट जॉब आप कर सकते हो। आप अगर किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हो तो आपके हार्डवर्क और डेडिकेशन के साथ आप सीईओ भी बन सकते हो। इंजीनियरिंग और मेडिकल तो डेफिनेटली इनके लिए है, बट इनको क्या नहीं करना है, आयरन से रिलेटेड कोई भी काम इनको नहीं करना, क्योंकि उनमें इनको सक्सेस मिलना बहुत ही मुश्किल है। अगर हम डेस्टिनी नंबर टू की बात करें तो उनके लिए करियर अपॉर्चुनिटी में आ, आता है कि मिल्क से रिलेटेड आप कोई भी बिजनेस कर सकते हो, वाटर से रिलेटेड काम कर सकते हो, आर्ट एंड म्यूज़िक, बिकॉज कि टू नंबर जो है वो क्रिएटिविटी भी देता है, तो आप आर्ट एंड म्यूज़िक से रिलेटेड कोई भी आप प्रोफेशन सेलेक्ट कर सकते हो, क्रिएटिविटी से रिलेटेड भी कोई भी प्रोफेशन आप सेलेक्ट कर सकते हो, डेफिनेटली आपके लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी लेके आएगी।
अगर नंबर तीन की बात करें तो ये जो है यहाँ पे आप टीचर बन सकते हो, प्रोफेसर बन सकते हो, कंसल्टेंट बन सकते हो, बैंकर बन सकते हो। वैसे तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बट ये ऑप्शंस जो है आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा क्योंकि आपका प्लैनेट जो इसमें काफ़ी अच्छा आ, आपको सपोर्ट करेगा, तो आपके करियर में ग्रोथ बहुत ज़्यादा होगा। नंबर फोर की बात करें तो वो पॉलिटिशियन बन सकते हैं, साइंटिस्ट बन सकते हैं। नंबर फोर में भी आर्टिस्ट बनने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा है, तो अगर आप आर्टिस्ट भी बनते हो तो डेफिनेटली आपका प्लैनेट बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा। आईटी सेक्टर में आप काम कर सकते हो तो आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। बिजनेस भी डेफिनेटली, क्योंकि ये माइंड का प्लैनेट है तो आप बिजनेस भी कर सकते हो। आपको शेयर मार्केट एंड फाइनेंस से रिलेटेड काम नहीं करना है, उसमें बहुत ज़्यादा मुश्किलें आएंगी और बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलने के चांसेस नहीं है। नंबर फाइव की बात करें तो वो अकाउंटेंट बन सकते हैं, बैंकिंग या इकोनॉमिस्ट बन सकते हैं, ऑथर भी बन सकते हैं, जर्नलिस्ट भी बन सकते हैं और आर्टिस्ट भी बन सकते हैं। नंबर सिक्स की अगर बात करें तो आप डायमंड डायमंड से रिलेटेड कोई भी बिजनेस कर सकते हो, perfume, luxury, media, film city, इन सबसे रिलेटेड आप कोई भी काम कर सकते हो, डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा सक्सेस मिलेगा। नंबर सेवन जो है आ, वो आप सेवन जो है वो केतु प्लैनेट को रिलेट करता है, तो डेफिनेटली ये जो है एक, एक आपको साइकिक हीलर अगर आप बनते हो तो डेफिनेटली बहुत अच्छा होता है। स्पिरिचुअल आप अगर कोई गुरु या इस तरह से तो आपके बहुत ज़्यादा सपोर्ट होगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड भी आप काम कर सकते हो, अकल्ट साइंस से भी आप जुड़ सकते हो, इंजीनियर और साइंटिस्ट, डॉक्टर और मेडिसिन से रिलेटेड भी आप काम कर सकते हो। अब नंबर एट, एट जो है वो आप फुटवेयर, लेदर से रिलेटेड कोई भी बिजनेस कर सकते हो, आपके लिए डेफिनेटली बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी और बिजनेस में बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलेगा। फाइनेंस इंडस्ट्रीज और स्पोर्ट्समैन भी आप बन सकते हो। आपको आग और पानी से रिलेटेड कोई भी काम नहीं करना है। नंबर नाइन की अगर बात करें तो nine definitely Mars planet rule करता है और उसमें करेज बहुत ज़्यादा होता है, तो ये जो आप आ, पुलिस मैन बन सकते हो, आर्मी में काम कर सकते हो, फायर डिपार्टमेंट में काम कर सकते हो, डेंटिस्ट या लैंड से related, land property dealer, land dealer, इस तरह के भी काम आप कर सकते हो।
जी ऐश्वर्या जी, अगर बात करें स्वास्थ्य की तो क्या अंक हमारी हेल्थ पर भी प्रभाव डालते हैं?
डेफिनेटली जो अंक है वो किसी ना किसी प्लैनेट से कनेक्ट किया हुआ है। हर एक नंबर का एक प्लैनेट है, तो प्लैनेट प्लैनेट जो है पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही हमारे ऊपर जो है प्रभाव देता है। अगर हम Numerology में हेल्थ की बात करें तो इसको मेडिकल Numerology कहा जाता है। अगर इसकी शुरुआत भारतीय शास्त्रों के अनुसार आयुर्वेद जो है या अथर्ववेद का एक भाग है।
इसका ज्ञान ब्रह्मा जी ने अश्विनी कुमार को, अश्विनी कुमार ने इंद्र को, इंद्र ने धन्वंतरी जो कि हेल्थ के देवता हैं, जो उनको हम मानते हैं, उनको और धन्वंतरी ने मुनियों को दिया और मुनियों के थ्रू ये हम तक आया। इंडियन मेडिकल साइंस आयुर्वेद के अनुसार किसी भी व्यक्ति का जो शरीर की संरचना होती है वो वात, पित्त और कफ पर निर्भर करती है। तो आयुर्वेद ने और numerologist ने बैठ करके बहुत सारे रिसर्च हमारे गुरुओं ने या बहुत बड़े बड़े numerologist जो है पहले, उन्होंने बहुत सारे रिसर्च करके इन दोनों को कनेक्ट किया है कि कौन से नंबर कौन से कैटेगरी में आता है। तो अगर पहला वात, वात जो फोर, फाइव और एट नंबर जो हैं वो बिलोंग्स करते हैं वात से। इनकी हेल्थ की जो इश्यूज़ होते हैं इनमें डेफिनेटली ड्राइनेस ज़्यादा आता है, गै, गैस की प्रॉब्लम हो जाती है, इनको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, फियरनेस भी होती है, एंजाइटी की प्रॉब्लम हो जाती है। तो ऐसा नहीं है कि हर किसी को होता होगा, बट डेफिनेटली आपकी जो आ, आ, इस नंबर का कैटेगरी में आता है तो आपको ये इश्यूज़ हो सकते हैं। नहीं हो रहे तो बहुत अच्छा बात है, बट हो रहे हैं तो डेफिनेटली आपके लिए प्रिकॉशन जो लेना है, आपको टी एंड कॉफ़ी बिल्कुल नहीं लेनी है और रेफ्रिजरेटर से निकाल करके फूड को इमीडिएट नहीं खाना है। और आपको लेना क्या, इंटेक क्या करना है, फ्रूट्स और देसी घी और रॉ वेजिटेबल डेफिनेटली अगर आप खाएंगे तो आपके बॉडी की जो संरचना जो कि वात के कारण हुई है तो वो आपको हेल्दी रहने में बहुत हेल्प करेगा। अब अगर बात करें न, पित्त की, तो पित्त में नंबर जो आता है वो वन एंड नाइन है। तो इसमें इश्यूज क्या हो सकते हैं इन नंबरों में? ब्लीडिंग गम्स जो होते हैं इनकी प्रॉब्लम इनको हो सकती है, एसिडिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, स्किन रैशेज जो होते हैं उनके प्रॉब्लम हो सकती है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो सकती है, फ्रस्ट्रेशन एंड एंगर की भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इनको जो कट करना है, जो इनको फूड बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है वो है इनको ड्राई फ्रूट्स बहुत कम से कम यूज़ करना है, स्पाइसी फूड बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना और मिल्क प्रोडक्ट जो है वो भी यूज़ नहीं करना है। इनको ज़्यादा से ज़्यादा फूड में जो water content fruit and vegetable या फूड है जैसे दाल का पानी या डेफिनेटली, तो जो वाटर कंटेंट ज़्यादा करता है वो फूड अगर ये खाते हैं तो डेफिनेटली इनका जो शरीर है वो स्वस्थ रहेगा और इनको हेल्थ इश्यूज नहीं आएंगे। अगर आप अब बात करते हैं कफ की, तो टू, थ्री, सिक्स एंड सेवन जो है वो आपके कफ कैटेगरी में आता है। इनके जो हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं कफ एंड कोल्ड की हो सकती है, इनके अंदर ओबेसिटी की प्रॉब्लम भी आ सकती है और साइनस का डेफिनेटली कोल्ड एंड कफ का है तो हो सकती है। इनको कट करना है मिल्क प्रोडक्ट और इनको लेना है जिंजर एंड ब्लैक पेपर का खाने में ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें और बेसन से बने हुए फूड को ये ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें तो इनकी इम्यूनिटी जो है वो इंक्रीज़ होगी और डेफिनेटली एक हेल्दी लाइफ जिएंगे।
जी, तो ऐश्वर्या जी, आप हमारे स्टूडियो में आए, हमारे दर्शकों को इतनी विशेष जानकारी दी, हमारी दर्शकों की समस्याओं का समाधान किया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।